हेलो ऑल, आप सब लोगों का स्वागत है civilstap himachal पे। तो आज हम लोग हमारा जो डेली न्यूज़पेपर सेशन है उसको इसी तरह से डिस्कस करेंगे। किसी कारणवश जो एडिटिंग नहीं हो सकती है स्पेसिफिक समय में, लेकिन हमारे लिए न्यूज़पेपर जो है वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, रेलिवेंट है, तो यही कारण है उसके बारे में जो हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जो पहली न्यूज़ है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो फर्स्ट अप्रैल 1935 को हुई थी, लेकिन इसके लिए जो लॉ इनैक्ट किया गया था वो मार्च 1934 में किया गया था। तो आरबीआई को बने हुए 90 साल हो चुके हैं। तो उसी के ऊपर जो वो पूरे का पूरा ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। शायद आप लोगों को बहुत ज़्यादा जानकारी जो आरबीआई से रिलेटेड देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन पिछले 90 सालों में, 90 ईयर्स में क्या-क्या इंपॉर्टेंट highlights जो हम लोगों को आरबीआई से रिलेटेड देखने को मिली, उनके आज जिक्र जो वो स्पेसिफिक आर्टिकल में किया गया है कि किस तरह से जो वो जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया सबसे पहले बने तो उनके जो पहले गवर्नर का नाम था वो सर ऑसबोर्न स्मिथ था, और उसके साथ साथ पहले जो भारतीय आरबीआई के गवर्नर बने उनका नाम सी डी देशमुख था, क्लियर। और उसके साथ साथ जब जब आरबीआई और गवर्नमेंट के बीच में हम लोगों को टसल देखने को मिलेगी तो वो भी सारे का सारा जो है वो यहाँ पे जिक्र किया गया है, जिसमें पीवी नरसिम्हा, पार्डन, जिसमें प्रणब मुखर्जी और उसके साथ साथ मनमोहन सिंह, जब मनमोहन सिंह आरबीआई के गवर्नर हुआ करते थे उस समय एक टसल का जिक्र किया गया। सिमिलरली सुब्बा राव जब मनमोहन सिंह हमारे देश के प्रधानमंत्री बने और चिदम्बरम जी जो है वो हमारे देश के वित्त मंत्री थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, उसमें किस तरह की स्थिति थी। उसके बाद एमपीसी का बनना, मॉनेटरी प्लानिंग कमेटी का बनना और साथ में डीमोनेटाइजेशन का होना, क्लियर, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का बनना, सॉरी, और उसके साथ साथ डीमोनेटाइजेशन का होना, तो ये सारी की सारी जानकारी जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो इन जनरल ये आरबीआई के ऊपर कमेंट्री है, कोई आरबीआई का एनालिसिस नहीं है। आरबीआई से रिलेटेड 90 इयर्स में जो वो आरबीआई का पूरे का पूरा जो इतिहास है उसकी कुछ इंपॉर्टेंट highlights स्पेसिफिक न्यूज़ के अंदर जो हम लोगों को देखने को मिलती है। अब हम लोग नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर मूव करते हैं। तो देखिए, काफ़ी बार प्रीलिम्स में जब इस तरह के सवाल जो वो पूछे जाते हैं और उसके साथ साथ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो फंक्शनिंग है, क्लियर, जहाँ पे हम लोग एचपीएस जनरल स्टडीज़ पेपर 3 की बात करें तो वहाँ पे जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, क्लियर, जहाँ पे मनी सप्लाई को प्रॉपरली देखा जाता है, क्लियर, या उससे संबंधित जो हमारा एचपीएस जनरल स्टडीज़ पेपर 3 है उसमें कहीं ना कहीं स्पेसिफिक आर्टिकल जो महत्वपूर्ण है। इसके अलावा बाकी कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आरबीआई से रिलेटेड, आरबीआई के गवर्नर से रिलेटेड जो जानकारी जो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे प्रीलिम्स में कभी-कभी इस तरह के प्रश्न जो हम लोगों को देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर जब हम लोग मूव करते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो बेसी, बेसिकली कोदाई कनाल से रिलेटेड है। कोदाई कनाल वहाँ पे जहाँ पे सबसे पहले भारत की जो फर्स्ट सोलर ऑब्जर्वेटरी है उसको 125 साल पहले जो है वो सेटअप किया गया था। तो इसका पूरा कहानी जो वो यहाँ पे बताया गया है कि किस तरह से नाइनटीन सेंचुरी के एंड में बहुत सारा सूखा, बहुत सारे फेमाइन जो वो पूरी दुनिया में पड़े और उसका जो मेन रिस्पॉन्सिबल फैक्टर जो है वो आइडेंटिफाई किया गया। तो उसमें वन ऑफ द जो इंपॉर्टेंट फैक्टर था वो था कि जो सोलर जो हीट थी उसमें जो फ्लक्चुएशंस देखने को मिल रही थी तो उसके कारण जो है वो ड्रॉट पड़ रहे थे, क्लियर। तो वहाँ पे उन्होंने सोचा कि कहाँ कहाँ जो हम लोग ऑब्जर्वेटरी सेटअप करें, तो उसमें लेह है, उसके साथ साथ शिमला है, उनको पहले डिसाइड किया गया था, लेकिन वहाँ पे क्लाउड कंडीशन जो वो स्टेबल नहीं होती है। यही कारण है इन्होंने तमिलनाडु के अंदर जो कोडाईकनाल नाम की एक जगह है वहाँ के ऊपर जो वो सोलर ऑब्जर्वेटरी जब उसको एस्टेब्लिश किया, तो कहीं ना कहीं उसी से रिलेटेड जानकारी जो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगी। और ये उसी सोलर ऑब्जर्वेटरी का जो पिक्चर है वो भी आप लोग इस स्पेसिफिक न्यूज़ के अंदर देख सकते हो। क्लियर? तो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव रेलेवेंट न्यूज़ है, प्लेसेस इन न्यूज़, उस संबंधित जानकारी के लिए जो वो आप लोग इस स्पेसिफिक आर्टिकल को पढ़ सकते हो। इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल जो आपको देखने को मिल रहा है और इस स्पेसिफिक लोकेशन के ऊपर जब आपको कोडाईकनाल जो जगह है वो देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ जो वो नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे, तो नेक्स्ट न्यूज़ की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे जुपिटर का एक मून है, उससे रिलेटेड जानकारी जो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगी। उस मून का नाम है कैलिस्टो, और कैलिस्टो के ऊपर जो है वो एक प्रॉपर रिसर्च चल रही थी, क्लियर, जिसमें जो पीआरएल अहमदाबाद था वो उसको लीड कर रहा था, तो उसी ने ही आइडेंटिफाई किया है कि जो जुपिटर का मून है कैलिस्टो, उसके ऊपर जो है वो हम लोगों को ओजोन लेयर जो है वो देखने को मिलेगी। क्लियर? तो उसी से रिलेटेड आर्टिकल आप ये लोग यहाँ पे देख सकते हो कि जो ओजोन है उसकी क्या इंपॉर्टेंस है और किस तरह से जो वो ये रेलेवेंट हो सकता है। क्लियर? और उसके साथ साथ जो है वो ओजोन और उसके कारण जो पोटेंशियल हैबिटेबिलिटी है कि कैसे ओजोन जो है वो रहने में या हैबिटेशन में जो वो मदद करती है, वो जानकारी जो आप लोग इस स्पेसिफिक आर्टिकल के अंदर देखोगे। तो आई थिंक यहाँ पे स्पेस से रिलेटेड आर्टिकल है और आप लोगों को पता ही है कि इन जनरल प्रीलिम्स में तो इस तरह का सवाल पूछा ही जा सकता है कि कौन किसका मून, क्या कौन किसका जो है वो मून है, किस प्लेनेट का वो जो है वो सैटेलाइट है या किस प्लेनेट का वो मून है। और उसके साथ साथ जो है वो स्पेस स्पेसिफिक हमें H P S general studies paper three का भी हिस्सा देखने को मिलता है, जहाँ पे हम लोग साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मेनली स्पेस से रिलेटेड न्यूज़ ही देखते हैं। तो वहाँ पे भी स्पेसिफिक न्यूज़ जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के लिए रेलेवेंट है। क्लियर? अब देखिए नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे, तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है, पहले भी ये न्यूज़ जो है वो हम लोगों को अलग-अलग न्यूज़पेपर्स के अंदर देखने को मिली, जहाँ पे इंडिया जो है वो सबसे बड़ा इंपोर्टर है अगर हम लोग मिलिट्री इक्विपमेंट्स की बात करते हैं। लेकिन ये जो न्यूज़ है ये एक्सपोर्ट से रिलेटेड है। क्लियर? ये एक्सपोर्ट से रिलेटेड है, जहाँ पे इंडिया जितना टोटल मिलिट्री इक्विपमेंट जो वो एक्सपोर्ट कर रहा है उसमें पिछले साल में जो है वो लास्ट फिस्कल ईयर में जो है वो thirty two point five percent, thirty two point five percent का जो ग्रोथ है वो हम लोगों को देखने को मिला है। तो यहाँ पे आप लोगों को पूरा जानकारी देखने को मिलेगा कि क्या-क्या जो है वो हमारे द्वारा डेवलप किया जा रहा है और पिछले 10 सालों में जितना हमारा टोटल डिफेंस एक्सपोर्ट था उसमें 10 गुना का इजाफा हुआ है, जिसमें हर चीज़ जो है हमारे द्वारा जो है वो बाहर वाले देशों में जो एक्सपोर्ट की जा रही है। तो कहीं ना कहीं जो डिफेंस सेक्टर में हमारी ग्रोथ है, क्लियर, जो कहीं ना कहीं हो सकता है देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि फ्यूचर में हम लोग जो है वो आत्मनिर्भर बन जाएँ, तो उसकी तरफ जो है वो एक डायरेक्शन है। लेकिन उसके साथ साथ इंडिया जो वो सबसे बड़ा इंपोर्टर भी है। क्लियर? तो मेनली एक्सपोर्ट से रिलेटेड जो डाटा इन्फॉर्मेशन जो हमारे पास होनी चाहिए कि डिफेंस में हमारे द्वारा क्या क्या किया जा रहा है, वो आप लोगों को ट्रिब्यून के अंदर स्पेसिफिक आर्टिकल पब्लिश हुआ है वहां पे देखने को मिलेगी। तो प्रीलिम्स के लिए इन जनरल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके साथ साथ जो है जो सिक्योरिटी एस्पेक्ट से जो ज़्यादा चीज़ें हम लोग बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उससे भी आप लोग इस स्पेसिफिक न्यूज़ को क्या कर सकते हो, रिलेट कर सकते हो। नेक्स्ट न्यूज़ की हम लोग बात करेंगे, स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ है, जहाँ पे पंकज अडवाणी जो बिलियर्ड्स का टाइटल जो है वो जिनके द्वारा जीता गया है, मुंबई में ये स्पेसिफिक इवेंट हो गया हटा, तो आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए। यहाँ पे अवार्ड मनी लिखी गई है, ठीक है जी, और उसके साथ साथ जो वो रनर अप को जो वो बारह लाख पचास पाँच हज़ार रुपया मिलेगा, और सॉरी पार्डन एक लाख पच्चीस हज़ार रुपया मिलेगा, और जो विनर अमाउंट है उनको जो है वो दो लाख पचास हज़ार रुपया मिलेगा। क्लियर, देर चांसेस ये हैं शायद इसमें अमाउंट में थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन यही जो है वो आप लोगों को कौन सा न्यूज़पेपर है, द हिंदू के अंदर जो वो स्पोर्ट्स न्यूज़ में ये न्यूज़ जो है वो देखने को मिली। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ जो वो Himachal Pradesh से रिलेटेड है, जहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे HPS general studies paper three, जहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन इन द स्टेट का जिक्र किया जाता है, और आप लोगों को पता ही है कि Himachal Pradesh के अंदर जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसी के ऊपर जो वो स्पेसिफिक आर्टिकल है, एक्चुअली एक जी एम पी नॉर्म्स है। जी एम पी नॉर्म्स का मतलब है गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस, जो हमारे यहाँ पे अभी तक जो M S M S M Es थी जो फार्मास्यूटिकल में डील कर रही थी वो उससे एग्जम्प्टेड थी, लेकिन अभी कहा गया था सरकार के द्वारा कि आप लोगों को जो जी एम पी है, जो ग्लोबल नॉर्म्स हैं, उनको फॉलो करना पड़ेगा ताकि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर जो है वो सेफ्टी को बढ़ावा दिया जा सके। तो इसका जो इम्पैक्ट है वो क्या पड़ेगा कि इसका इम्पैक्ट ये पड़ रहा है क्योंकि एम एस एम ईज अगर इन नॉर्म्स को फॉलो करना चाहते हैं तो उनको जो है वो कम से कम तीन से दस करोड़ रुपया जो है वो चाहिए होगा, तो वो कहीं ना कहीं जो है वो इसको अफोर्ड नहीं कर पाती है। यही कारण है उनके द्वारा ये गुहार लगाई गई है, क्लियर, कि उसको वो अनेबल नहीं कर सकती, और जब सरकार नहीं सुन रही है तो उन्होंने कहा है कि वो, वो जो है वो एग्जिट रूट जो है वो अख्तियार करेंगी, यानी कि वो अपने जो यूनिट्स हैं उनको बंद कर देंगी। और इसमें Himachal Pradesh के ऊपर जो चार सौ दस एम एस एम ईज़ जो हैं वो कहीं ना कहीं जो वो इससे इम्पैक्ट हो रही हैं। तो यही पूरे का पूरा जो जानकारी है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि Himachal Pradesh में जो है वो टोटल 665 फार्मा यूनिट्स है, जिनमें से 255 जो है वो डब्ल्यू एच ओ बेसिकली जो नॉर्म्स है ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नॉर्म्स है, तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा सर्टिफाइड जी एम पी नॉर्म्स है। और उसके साथ साथ जो है वो उसके साथ जो है वो बाकी अगर आप लोग 255 की बात करेंगे तो वो आप ऐसा मानिए कि दो, चाहे यूएसए की हम बात करें या डब्ल्यू एच ओ की बात करें, उनके द्वारा वो सर्टिफाइड है। और 410 जो हैं वो ऐसी हैं जिनको दिसंबर तक जो अपने आप को अपग्रेड करना था, लेकिन अभी तक जो वो अपने आप को अपग्रेड नहीं कर पाई हैं। तो कहीं ना कहीं जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से रिलेटेड प्रॉब्लम है या इन जनरल इंडस्ट्री से रिलेटेड प्रॉब्लम है जो हो कि हम लोग Himachal Pradesh के अंदर देखते हैं, उससे रिलेटेड जानकारी जो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो मेनली मेन्स के लिए जो है वो कहीं ना कहीं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ अगर आप लोग बात करोगे तो ये बेसिकली एशियान से रिलेटेड है, जहाँ पे अ, इंडिया के अ, जो हमारे फॉरेन अफेयर मिनिस्टर्स हैं ये अ, सिंगापुर, फिलीपींस और मलेशिया जो कि association of South East Asian nation के मेंबर हैं, उनकी यात्रा पे गए हुए हैं, क्लियर। तो वहाँ पे इनके साथ जो इंडिया के ट्रेड रिलेशंस हैं, कैसे इनके टाइज को इम्प्रूव किया जाएगा, तो जो हमारी कहीं ना कहीं जो लुक ईस्ट पॉलिसी है उससे संबंधित है, उससे रिलेटेड है, तो उससे रिलेटेड आर्टिकल जो यहाँ पे दिया गया, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिए, क्योंकि एशियान के ऊपर बड़ा कम आर्टिकल जो है वो पिछले कुछ समय में हमें देखने को मिले हैं, तो आप लोग इस स्पेसिफिक आर्टिकल को जरूर एक बार पढ़ सकते हो, क्लियर। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे।
नेक्स्ट न्यूज़ जो है ये नॉर्मल न्यूज़ है, कच्चातीवु आइलैंड के साथ रिलेटेड न्यूज़ है, जिसके बारे में कल भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। नेक्स्ट जो है वो इंडियन एक्सप्रेस एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, तो हम लोग देख रहे हैं कि ये बड़े सारे आर्टिकल्स इसके ऊपर पहले भी आए हुए हैं, जहाँ पे सब्सिडी से रिलेटेड जो है वो कुछ आर्टिकल सब्सिडी के सपोर्ट में है, कुछ इसके अगेंस्ट है, क्लियर। तो ये बेसिकली जो वो सब्सिडी को काउंटर कर रहा है, तो आप लोग भी इस आर्टिकल को एक बार पढ़ सकते हो। अगर नहीं भी पढ़ोगे तब भी चल जाएगा, लेकिन हाँ ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आप लोग इसको देखोगे। इस स्पेसिफिक समय में जो हम लोग देख रहे हैं कि पीएमएलए लॉ जो है, यानी कि prevention of money laundering act 2002, clear, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। तो इसी का पूरा बैकग्राउंड, ये बड़ा अच्छा आर्टिकल है, तो आप इसको ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि नॉर्मली जब हम लोग पॉलिटी वगैरह पढ़ते हैं तो पीएमएलए वगैरह को उतना ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती, क्योंकि आजकल हम लोग देख रहे हैं कि पॉलिटिकल लैंडस्केप में इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट हो गई है, बड़ी ज़्यादा महत्वता हो गई हुई है, क्लियर। तो पूरा इतिहास बताया गया है कि किस तरीके से जो वो यूनाइटेड नेशन है 1988 में जो वो कन्वेंशन होल्ड की, क्लियर, और उसके बाद हमारे देश की जो सरकार है उसने आर्टिकल 253 को यूज़ किया। आर्टिकल 253 को यूज़ करके पार्लियामेंट जो है वो किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर जो वो लॉ पास कर सकती है। और उसके बाद जब वो पीएमएलए हम लोगों ने इनेक्ट होता हुआ देखा, और उस पीएमएलए के अंदर जो वो क्या-क्या बेल प्रोविजंस हमें देखने को मिल रहे हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट उसके प्रोविजंस है, तो वो सारे के सारी जानकारी जो है वो आप लोग इस स्पेसिफिक आर्टिकल के अंदर देख सकते हो। द हिंदू के अंदर ये आर्टिकल आया है। तो बेसिकली पॉलिटिकल प्रेशर्स की बात करें, चाहे आप लोग जो है वो करप्शन की बात करें जो HP general studies paper two से रिलेटेड है, उससे रिलेटेड जानकारी आप लोगों को ज़्यादा मिल जाएगी। लेकिन इन जनरल पीएमएलए क्योंकि आजकल न्यूज़ में आ रहा है, तो उसकी जो इंपॉर्टेंट highlights, उसका पूरे का पूरा बैकग्राउंड जो स्पेसिफिक आर्टिकल में समझाया गया है, तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, तो ये आप लोग जो है वो ज़रूर एक बार इसको पढ़ लीजिएगा, क्लियर। और इसके बाद लास्ट आर्टिकल जो हमारा है that is AI in elections. तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसे मैंने आपको बताया था कि एसए में जो वो एआई से रिलेटेड चीज़ें काफ़ी यूज़ हो सकती है, और उसके साथ साथ वैसे भी एआई हम लोगों को पॉलिटिकली, सोशली, इकोनॉमिकली जो है वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट कर रही है। तो ये एक एस्पेक्ट है कि जो एआई है उसका इलेक्शंस के साथ जो रिलेशंस है वो एस्टेब्लिश किया गया है। तो हिंदू के अंदर ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है, तो आप लोग जो इस आर्टिकल को एक बार पढ़ सकते हो। एआई के ऊपर हम लोग देख रहे हैं पिछले दो तीन महीनों से बहुत सारे आर्टिकल्स आ रहे हैं, तो आप इन क्लिपिंग्स को एक बार इकट्ठा कर लीजिए और मंथ बेसिस के ऊपर, मंथली बेसिस के ऊपर जब आप इनका जो कंसाइज वर्जन है वो निकाल लीजिए, जो कहीं ना कहीं आप लोगों के अपने यूनिक नोट्स होंगे और वो आप लोगों को दूसरों से अलग करेंगे। तो न्यूज़पेपर को जो है वो हम लोग इसी तरह से रीड करते हैं। तो ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट न्यूज़। बाकी कल मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।